सभी छात्र एवं अध्यापकों को मेरा प्रणाम। दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने मुझे यह सवाल पूछा था कि सर 2020 में हम हमारा YouTube का चैनल प्रॉपर तरीके से कैसे सेट कर सकते हैं, तो यही चीज़ आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए, YouTube का जो चैनल है वो शिक्षा क्षेत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण है। ओपन एजुकेशनल रिसोर्स होने के कारण आपके छात्र या और भी जो ऑडियंस है आपके चैनल को यहाँ पर देखती है, आपके वीडियोस देखती है, तो उसे एक सही ढंग से हमें बनाना ज़रूरी होता है। तो वो चैनल हम कैसे बना सकते हैं, यह इस वीडियो के माध्यम से हम आज सीखने वाले हैं। तो पूरा वीडियो देखो, इसे स्किप मत कीजिए, आपको सारी जानकारी इसमें मिलने वाली है। और एक बात दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस shiksha Prenuer चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको जो नई नई चीज़ें, नई नई बातें हमारे शिक्षा क्षेत्र में होती है उनके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी मिलेंगे। तो चलिए चलते हैं, इस ट्यूटोरियल को समझ लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना होता है, आपको बस आपके पीसी पे या लैपटॉप के जो गूगल क्रोम है उस ब्राउज़र को यहाँ पर ओपन करना है। आप देख सकते हो मैंने इसे ओपन किया है। और यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, एक जीमेल का अकाउंट, एक गूगल का प्रोफाइल बनाना पड़ेगा। एक नया जीमेल अकाउंट किस तरह से सेट किया जाता है, वो फॉर्म क्या रहता है, इसमें कौन सी चीज़ें हैं, ये सब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप यहाँ पर नया जो चैनल है आपका खोल सके। तो देखिए यहाँ पर क्रिएट अकाउंट है, यहाँ पर आपको जाना है create account for my self. अभी दो ऑप्शन इसमें आपको मिलेंगे, एक बिजनेस के लिए मिलेगा और एक इंडिविजुअल। तो my self के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो फिर ये फॉर्म आपके सामने आएगा। फर्स्ट नेम यहाँ पर आपको लिखना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम D A double T A, मेरा ही नाम यहाँ पर लेते हैं, S A W A N T type करते हैं। उसके बाद में एक यूज़र नेम हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, जैसे कि D A double T A one two three four इस तरह से। और यहाँ पर जो है जीमेल है, यह हम यहाँ पर आप देख सकते हो। Use my current email address instead, यह भी आप कर सकते हो। और अगर आपका पहला ही ईमेल बन चुका है तो इसे भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। लेकिन एक अकाउंट मैं आपको यहाँ पर बना के दिखाऊंगा। तो यहाँ पर एक पासवर्ड हम डालते हैं। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक पासवर्ड डाला है और नेक्स्ट करते हैं। देखिए किस तरह से एक गूगल का जो अकाउंट है, अभी इसमें कुछ दिक्कतें आपको आएगी, जैसे कि user name is already taken, please choose a strong password, ये दो चीज़ें हैं। तो ये जो यूज़र नेम है ये पहले से ही किसी ने ले लिया है, तो इसे हम आ, क्या करते हैं, दूसरा यहाँ पर देते हैं। और यह भी आपको यहाँ पर एक अवेलेबिलिटी दिखा रहा है, अवेलेबल कौन सा है, तो इसे हम यहाँ पर ले लेंगे। यह अवेलेबल है Sawant Datta one eight four at gmail dot com, यह आपका जो है यहाँ पर यूज़र नेम रहेगा। और एक पासवर्ड स्ट्रांग तरीके का हमें यहाँ पर सेट करना है। देखिए यहाँ पर मैं करता हूँ एक स्ट्रांग पासवर्ड।
चलिए इसे हम कंफर्म कर लेते हैं, नेक्स्ट करते हैं। देखिए नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर जो है फ़ोन नंबर मांगा जाएगा, तो आपको यहाँ पर फ़ोन नंबर देना है। यह ऑप्शनल है, अगर आप नहीं देना चाहते तो भी आ, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर एक रिकवरी ऑप्शन का यहाँ पर एक ईमेल है, तो यह आप यहाँ पर दे सकते हो ताकि आपका जो जो अकाउंट है वो यहाँ पर रिकवर हो सके। तो एक डेट ऑफ बर्थ हमें यहाँ पर देनी पड़ती है, जेंडर यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है, मेल, और आगे चलना है। खुल के आएगा, इसे आपको एग्री करना है। एग्री करने के बाद आप यहाँ पर अगला जो पेज है वहाँ पर चले जाएंगे। देखिए ये फॉर्म जो है वो बहुत ही सिंपल है, आसान है। बस आपको आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वह सही तरीके से यहाँ पर देनी होगी। तो देख सकते हो हमारा जो गूगल का ईमेल है वो यहाँ पर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पर ये आ भी चुका है। तो अब YouTube चैनल किस तरह से हमें यहाँ पर बनाना है, आप यहाँ पर सिंपली यूट्यूब पर जाइए, क्योंकि आप आपके जो गूगल का अकाउंट है उसमें लॉगिन है। देख सकते हो यहाँ पर आ चुका है। अभी आपको यहाँ पर जो आईडी है वो यहाँ पर दिखाई देगा। देखिए ये जो डी है ये आ चुका है। तो अब हमें क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन आया है क्रिएट चैनल। अब हमारा जो ईमेल है इसमें हम लॉगिन है जो अभी अभी हमने तैयार किया है, इसे क्रिएट चैनल यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर मिलेगा। गेट स्टार्टेड पर फिर आगे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको जो चैनल का नेम है वो यहाँ पर पूछा जाएगा, यूज़ your name और यूज़ ए कस्टम नेम। तो हमें क्या करना, हम एक कस्टम नेम यहाँ पर यूज़ करेंगे। ईमेल जो है हमारा जीमेल का अकाउंट वो वही रहेगा, लेकिन कस्टम नेम यहाँ पर हमें चैनल को अगर दूसरा नाम देना है तो वो हम यहाँ पर दे सकते। तो देखिए यहाँ पर आप कोई भी नाम यहाँ पर देख दे सकते हो आपके YouTube चैनल को, जैसे कि shiksha prenuer है, LiteratureSimply, ये सब है। एंड यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशंस जो है वो यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेनी है और यहाँ पर क्रिएट क्रिएट पर क्लिक करना है। जब हम आप क्रिएट पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप यहाँ पर जो चैनल है उसके डैशबोर्ड पर चले जाओगे, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो देखिए आपको ये जो चैनल क्रिएट करना है, आपको गूगल या यूट्यूब सब एक स्टेप बाय स्टेप बता देगा, उस तरह से आपको यहाँ पर चलना होगा। अभी देखिए यहाँ पर अपलोड ए पिक्चर का आपको बताया गया, एक पिक्चर आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर ये जो फोटो है आ चुका है। उसके बाद में ये जो चैनल है इसके बारे में आपको जानकारी देनी है। डिस्क्रिप्शन जो चैनल का रहता है, समझो आपका किस तरह का चैनल है, एजुकेशनल चैनल। यहाँ पर आप बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो लिख सकते हो। यहाँ पर एक हज़ार जो शब्द है वो आपको यहाँ पर दिए हैं। एजुकेशन, इस तरह से आप जो है आपके चैनल का डिस्क्रिप्शन दे सकते हो। यहाँ पर कस्टम लिंक, अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो उसकी भी आप यहाँ पर लिंक दे सकते हो। यहाँ पर आपको, आपके पास फेसबुक का अकाउंट है, ट्विटर का अकाउंट है, तो ये भी सब आप दे सकते हो और ये देना अच्छी बात है क्योंकि आपके जो भी स्टूडेंट है या आपके जो भी फॉलोअर्स है वो आपको इन प्लेटफॉर्म पर भी मिलेंगे। तो उनको यहाँ पर आप जो आपके पिक्स है या और कुछ जानकारी इन माध्यम से भी दे सकते हो। तो यहाँ पर हमें सेव है कंटिन्यू करना है। देखिए बहुत ही आसान है, बस आपको क्या करना है, कुछ इसमें जो फॉर्म है वो फिल करते हुए आगे चलना है। लेकिन यहाँ पर हमें ध्यान देना का बहुत ही केयरफुल तरीके से हमें ये फॉर्म भरना है क्योंकि आगे आने वाले समय में जब आपका चैनल बड़ा होगा, ग्रो होगा, तो वहाँ पर वो एक प्रोफेशनल चैनल आपको दिखना चाहिए, उस तरह से उसे आपको यहाँ पर बनाना होगा। तो देखिए आपको शुरुआत में जब आप नया नया चैनल बनाते हो तो यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दी जाती है, जैसे कि ये customize channel, organize your channel page, add और update your channel banner and more. तो ये इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है। अपलोड अ वीडियो, देखो डायरेक्ट आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आया है अपलोड अ वीडियो, और उसके नीचे how to get started, मतलब आप किस तरह से इसे शुरू कर सकते हो ये भी आया है। तो कस्टम चैनल में हम यहाँ पर चलते हैं। यहाँ पर दो ऑप्शन है आपके पास, एक है कस्टमाइज चैनल और दूसरा है यूट्यूब स्टूडियो। तो देखिए यहाँ पर हमारा चैनल बन चुका है और इसमें इस तरह से जो पहली टैब्स है वो आ चुकी है, home, video, playlist, channels, discussion and about, इस तरह से यहाँ पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर हम कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करते हैं, चैनल है उसका एक इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यह जो बैनर है, ये चैनल का जो आर्ट है, इसे आपको अपलोड करना होगा ताकि ये अच्छी तरीके से दिख जाए। तो अब यहाँ पर एक सवाल है कि ये जो चैनल आर्ट है ये हम कैसे बनाए, बना सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, सिंपली यहाँ पर एक जो कैनवा नाम की वेबसाइट है, सी ए एन वी ए, आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो कैनवा है इसमें, इस पर आपको जाना है। इस पर जाने के बाद कुछ चीज़ें आपके पास पहले से ही मौजूद होना ज़रूरी है। कैनवा पर आप लॉगिन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि नए बहुत सारे यहाँ पर टेम्पलेट्स आपको दिए जाते हैं। यहाँ पर देखिए आप presentation, YouTube thumbnail, YouTube channel art, poster वगैरह। तो हमें अभी क्या बनाना है, YouTube channel art. यहाँ से आप थंबनेल भी बना सकते हो, YouTube channel art भी बना सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इस आर्ट पर क्लिक करने के बाद YouTube channel art, आपको यहाँ पर कुछ डिज़ाइंस, कुछ टेम्पलेट्स दिए जाएंगे। उस टेम्पलेट्स के माध्यम से आपको क्या करना है, आपका जो चैनल आर्ट है आपके चैनल का अप्रोप्रिएट तरीके से वो आपको बनाना है। तो आपको किस तरह का चैनल बनाना है, नॉलेज का है, एजुकेशन है, ये हमने यहाँ पर दिया। तो इसमें से कोई भी टेम्पलेट आप यहाँ पर ले सकते हो, कोई भी आपके चैनल को जो सू-, सूट होता है, आपके चैनल को जो अच्छा लगता है, उस तरह से आप यहाँ पर ले सकते हो। तो यहाँ पर हम एक टेम्पलेट लेते हैं, मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। देखिए ये टेम्पलेट हमने यहाँ पर ले लिया है। अब देखिए यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि ये टेम्पलेट लेने के बाद इसमें जो ये एरिया है जिसमें यहाँ पर आपके चैनल का नाम लिखा है, तो इसे आपको कहीं पर भी यहाँ से मूव नहीं करना है, इसे यहीं पर रहने देना है, क्योंकि ये जो पूरा है, ये जो पूरा बैनर आपका यहाँ पर बन जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, आपके चैनल का नाम यहाँ पर लिख सकते हो, D A double T A channel. इस तरह से आपके चैनल का नाम हो जाएगा और इस पर आप लिख सकते हो एजुकेशनल, एजुकेशनल। सिर्फ यहाँ पर मैं आपको बताने के लिए इस तरह से ये कर रहा हूँ। आप ज़रा अच्छी तरीके से, प्रॉपर तरीके से इसे कीजिए। यहाँ पर बहुत सारे आप आपके फ़ोटोज़ वगैरह सब डाल सकते हो। यहाँ पर पूरी जो सुविधा है वो दी गई है। तो यहाँ से आपको इसे सिंपली डाउनलोड करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद ये जो पीएनजी है इसे आपको पीएनजी में ही डाउनलोड करना है। तो अभी हमने जल्दी से एक जो चैनल आर्ट है वो बनाया है और वह डाउनलोड भी यहाँ पर हो रहा है। तो हम यहाँ पर आप चलते हैं कि ये हमें किस तरह से यहाँ पर लाना है। तो यहाँ पर एक पेंसिल का आइकॉन है, इस पर आप क्लिक कीजिए तो वो आपको चैनल आर्ट ऐड करने के लिए बोलेगा और यहाँ पर भी आप कर सकते हो ऐड चैनल आर्ट। इस पर क्लिक करने के बाद अब हमें डायरेक्ट हमने जो चैनल आर्ट कैनवा में बनाया है उसे डाउनलोड भी किया है, तो उसे हमें यहाँ क्या करना होगा, सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं और सिंपली यहाँ से आप उसे उठाकर भी यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। तो हम इसे सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर ये जो ट्यूटोरियल है थोड़ा सा आपको बड़ा लग सकता है, लेकिन पूरी जो बातें हैं, पूरी जो चीज़ें हैं, हम यहाँ पर बहुत ही प्रॉपर तरीके से चल रहे हैं। तो इस तरह से आपको जो है आपका चैनल यहाँ पर बनाना है। तो देखिए यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है दत्ताज वाई टी चैनल। इसे हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं और इसे ओपन करते हैं। तो देखिए ये आपको किस तरह से दिखेगा, अलग-अलग डिवाइसेस में यहाँ पर दिया है। ये इस तरह से दिखेगा आपको आपके जो डेस्कटॉप है उसमें, लैपटॉप या डेस्कटॉप, टीवी पर इस तरह से दिखेगा, पूरा फुल हो जाएगा और मोबाइल में इस तरह से आपको ये दिखेगा। तो आपको यहाँ, यहाँ पर क्या करना है, सिलेक्ट करना है। इसे सिलेक्ट करने के बाद ये सेव हो जाएगा और आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो है आ चुका है educational, Datta's Y T channel educational. इस तरह से आपको ये जो है ये काम सबसे पहले करना है। तो देखिए आपका फ़ोटो हो गया, आपके चैनल का आर्ट हो गया, आपका नाम भी यहाँ पर हो चुका है। अभी चलते हैं ये जो अबाउट सेक्शन है इसमें यहाँ पर अपलोड है, आप जो है आपके वीडियोज़ यहाँ से भी अपलोड कर सकते हैं और यहाँ से आपको ये जो दिखाई दे रहा है यहाँ से भी आप अपलोड कर सकते हैं।
तो अबाउट सेक्शन में यहाँ पर चलते हैं। अबाउट सेक्शन में आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमने कब ज्वाइन किया है, उसकी डेट वगैरह सब यहाँ पर आ चुकी है। अब ये डिस्क्रिप्शन जो है ये हमारे चैनल का यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है जो हमने पहले डाला था। तो इस डिस्क्रिप्शन को आप यहाँ से भी क्या कर सकते हो, अच्छी तरीके से यहाँ पर डाल सकते हो। तो यहाँ पर हम जो है एक लाइन डाल देंगे, दिस चैनल इज़ अबाउट. तो इस तरह से आप यहाँ पर आपको जितना लगता है एक हज़ार शब्दों का डिस्क्रिप्शन अच्छी तरीके से डाल सकते हो। यहाँ पर डन करना है, डन करने के बाद ये सेव हो जाएगा और आपके चैनल में यहाँ पर आएगा। अब यहाँ पर बिजनेस इंक्वायरी के लिए ईमेल है, तो यहाँ पर आपको एक ईमेल भी देना होता है। तो आपने जिस ईमेल से यह अकाउंट यहाँ पर निकाला है वह ईमेल यहाँ पर आप मत दीजिए, आप दूसरा जो ईमेल है उसे आप दे सकते हो, क्योंकि यहाँ पर जो सिक्योरिटी वगैरह है उसका भी हमें ध्यान रखना पड़ता है। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप आपका दूसरा ईमेल जो है यहाँ पर दे दीजिए। आपका चैनल जिस ईमेल पर है वह ईमेल आप यहाँ पर मत दीजिए। यहाँ पर आप लोकेशन भी डाल सकते हो और आपके पास अगर कुछ लिंक्स है वो भी डाल सकते हो। जैसे कि पहले हमें पूछा गया था फेसबुक वगैरह की लिंक, तो यहाँ पर आप डाल सकते हो। पाँच लिंक यहाँ पर ली जाती है, तो वो भी आप यहाँ पर डाल दीजिए। फेसबुक है या कुछ भी आपकी वेबसाइट है, ये यहाँ पर डन कीजिए। और ये जो लिंक्स है यहाँ पर आपको दिखेगी, ये पूरी जो लिंक्स है यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखाई देगी। तो इस तरह से आप जो है आपका चैनल यहाँ पर सेट कर सकते हैं। बाकी इसमें बहुत सारी चीज़ें नहीं है, बस यही है। ये आपका होम पेज है। अभी इस पर जो है एक भी वीडियो अपलोड नहीं है तो यहाँ पर आपको नहीं दिखेगा, नहीं तो यहाँ पर आपको होम पेज पर कुछ वीडियो दिखेंगे। फिर यहाँ पर वीडियोज़ है, यहाँ पर प्लेलिस्ट आपने जो बनाई है वह है। और चैनल्स, अगर आप किसी चैनल्स को यहाँ पर ऐड करते हैं दूसरे, तो ये भी यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। और डिस्कशंस का एक टैब हमें आता है और अबाउट का। अब यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण जो चीज़ है वह है आपको आपका जो चैनल है यहाँ पर क्या करना पड़ता है, वेरीफाई करना पड़ता है। तो ये जो कुछ सेटिंग्स है यहाँ पर आप देख सकते हो, access more options in account settings. तो अकाउंट सेटिंग्स पर आप जाने के बाद आपको और कुछ जो दूसरी सेटिंग्स है वो यहाँ पर दिखाई देती है। तो देखिए इस तरह से प्लेलिस्ट वगैरह तो आपकी जो है वो ऑन हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हो सब्सक्रिप्शन प्राइवेट्स, हमें ये जो आ, हमारे सब्सक्रिप्शन है ये प्राइवेट रखने होते हैं, आ, क्योंकि अगर आप इसे पब्लिक रखते हो तो जो आपके वीडियोस देखते हैं वो भी लोग देख सकेंगे कि आपने कौन से चैनल सब्सक्राइब कर रखे हैं। तो इस तरह की जानकारी अगर आप देना चाहते हो तो उसे यहाँ पर ऑफ कर सकते हो या ऑन कर सकते हो। गूगल एड सेटिंग यहाँ पर आपको दी है। उसके बाद में यहाँ पर एक जो एडवांस्ड सेटिंग है वो भी मैं आपको एक तुरंत से दिखाई देता हूँ।
यहाँ पर जो एक एडवांस सेटिंग है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो देखिए चैनल आईडी यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, यूज़र आईडी यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। कस्टम यूआरएल अभी हमें नहीं मिलेगा क्योंकि उसका एक क्राइटेरिया है। कस्टम यूआरएल का मतलब है यहाँ पर youtube.com oblique आप जो भी आगे लिखना चाहते हो ऑब्लिक के बाद में वो आपका यूआरएल बन जाएगा। तो ये इसे 100 सब्सक्राइबर और एक महीना पूरा होना ज़रूरी होता है तभी ये हमको मिलता है। मूव चैनल, डिलीट चैनल का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन है, ये चैनल आप डिलीट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर एक अकाउंट है, इस अकाउंट पर चलते हैं हम और यहाँ पर आपको जो अकाउंट्स की जो सेटिंग्स है यह यहाँ पर देखने को मिलेगी। देखिए अकाउंट्स मतलब आपका जो अकाउंट गूगल में है यहाँ से आप उसे एक्सेस कर सकते हो। Channel status and features, add और manage your channels, view advanced settings, add और रिमूव मैनेजर्स ये भी कर सकते हो, व्यू और change your Google account setting ये भी आपका कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर एक जो चैनल का स्टेटस और फीचर्स है ये मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपकी समझ में आए कि आपका चैनल किस तरह से आता है। तो देखिए यहाँ पर कुछ फीचर्स है। अपलोडिंग आपका एनेबल हो चुका है। जैसे ही आप चैनल शुरू करते हो तो अपलोडिंग वीडियोज़ जो है वो आ, आपके एनेबल रहते हैं, आप उसे डायरेक्ट अपलोड कर सकते हो। मोनेटाइजेशन अभी नहीं हुआ है, लाइव स्ट्रीमिंग नहीं है, एम्बेड लाइव स्ट्रीम्स नहीं है, लॉन्गर वीडियोस भी नहीं है। लॉन्गर वीडियोस आपके अगर आपको पंद्रह मिनट से ऊपर वीडियो डालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो चैनल है वो वेरीफाई करना पड़ेगा। तो यहाँ से हम चैनल को वेरीफाई किस तरह से कर सकते हैं ये भी देखेंगे ये फीचर्स देखने के बाद। तो यहाँ पर आगे आप देखिए अनलिस्टेड एंड प्राइवेट वीडियोस ये भी आपका एनेबल्ड है। कस्टम थंबनेल अभी एनेबल नहीं है, इसका क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया है। एक्सटर्नल एनोटेशंस ये भी नहीं है, कस्टम यूआरएल ये भी नहीं है। कस्टम थंबनेल आपका कब हो जाएगा, जब आप आपका चैनल वेरीफाई करेंगे तब ये हो जाएगा। कस्टम यूआरएल आपको कब मिलेगा ये अभी अभी मैंने आपको बताया है। देन आप जो है कंटेंट आईडी अपील्स भी कर सकते हैं, लेकिन उसका भी एक क्राइटेरिया हमें पूरा करना होता है। तो चलिए मेंबरशिप उसका भी एक क्राइटेरिया है। तो इस तरह से ये जो टैब्स है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये जो फीचर्स है ये बहुत महत्वपूर्ण है, आप इसे देखते रहिए। तो चलिए हमारा चैनल हम किस तरह से वेरीफाई करते हैं ये हम इसमें जान लेंगे। तो वेरीफाई पर आपको क्लिक करना है। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ जानकारी देनी होती है। India, call me with an automated voice message, text me the verification code. तो यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन कोड टेक्स्ट में भी आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर वो डालना है और मोबाइल नंबर डालने के बाद उसे आप सबमिट करने के बाद और वेरीफाई का ऑप्शन आने के बाद यहाँ से सबमिट कर देना है। 24 घंटे में आपका जो चैनल है वो वेरीफाई हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से आप जो है आपका चैनल यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हो। वेरीफाई होने के बाद आपको यहाँ पर कस्टम थंबनेल का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप आपका जो वाई टी स्टूडियो है इसमें आ सकते हो। देखिए your channel और वाई टी स्टूडियो, तो हम वाई टी स्टूडियो में चलते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा कि आपका चैनल यहाँ पर बनने के बाद किस तरह से दिखाई देता है।
तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो वाई टी स्टूडियो है वह हर चैनल का जो डैशबोर्ड है वो एक ही होता है। तो देखिए यहाँ पर वाई टी में आने के बाद ये हमारा फ़ोटो वगैरह यहाँ पर आ चुका है, हमारे चैनल का नाम है। यहाँ पर डैशबोर्ड मतलब इसे डैशबोर्ड कहते हैं, चैनल एनालिटिक्स, अब ये सब जीरो है क्योंकि अभी अभी ये चैनल हमने शुरू किया है। यहाँ पर आपका वीडियो होगा, रिसेंट वीडियो, इसमें वीडियोस होंगे, प्लेलिस्ट होंगे, एनालिटिक्स, आगे ये एनालिटिक्स होगा, कमेंट्स वगैरह, सबटाइटल्स, मोनेटाइजेशन, सारी बातें आपको यहाँ पर मिलेगी। तो इस तरह से आप आपका जो चैनल है वो सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से आप आपका जो चैनल है वो क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे यहाँ पर कमेंट कीजिए, मैं आपके प्रश्न का जवाब ज़रूर दूंगा। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, shiksha prenuer को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।